चलिए एक और स्टूडेंट से मिलते हैं, सौरभ से, जो कि जिनकी ऑल इंडिया रैंक 220 है, एनआईटी कैलिकट अलॉट हुआ है और सौरभ जो है वो बिहार पटना से हैं। तो सौरभ, सबसे पहले आपकी 220 रैंक के लिए बेटा बहुत सारी शुभकामनाएं।
Thank you sir.
और सौरभ, आपकी जो सक्सेस जर्नी है वो मैं चाहूंगा आप जरूर बताएं बच्चों को, क्योंकि कई बार कुछ लोग कंफ्यूज होते हैं कि हमें लाइफ में करना क्या है या समय रहते हुए डिसीजन नहीं ले पाते।
Yes sir. Yes sir.
तो आपने कब NIMCET के लिए सोचा और किस ढंग से प्रिपरेशन की, वो सारी जर्नी आप बताइए।
Yes sir. Yes sir. Sir actually मैं फाइनल ईयर में था 2019, तो उसी समय से मैंने स्टार्ट किया था प्रिपरेशन। उसके पहले तक तो पता नहीं था मुझे, लेकिन उसके बाद जब पता चला शरद सर से, शरद सर को मैंने यूट्यूब पे देखा, वहाँ से मुझे इंस्पिरेशन हुआ कि मुझे NIMCET करना है। तो फिर उसके बाद मैंने NIMCET करना स्टार्ट कर दिया, मतलब उसका प्रिपरेशन करना स्टार्ट किया। तो स्टार्टिंग में क्या हुआ कि जैसे कि अ, मैंने ज्वाइन नहीं किया कोचिंग, मैंने सेल्फ प्रिपरेशन का डिसीजन लिया। तो वहाँ से मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ और धीरे-धीरे अ, मैंने पहले एनसीईआरटी ख़त्म किया खुद से, अ, उसके बाद फिर उससे हायर लेवल पढ़ा, अ, और उसी तरह पढ़ते पढ़ते बीच में लॉकडाउन आया तो 3 महीने का मेरा ब्रेक भी हो गया था। तो उस बीच में मेरा फिर अ, क्या बोलते हैं, जैसे कि लय टूट गया था। तो उसके बाद जब बीएचयू का एग्ज़ाम आया पिछले साल, मतलब 2020 में, तो वहाँ जब एग्ज़ाम दे के आया तो लगा कि कुछ मिसिंग हो रहा है, मतलब कुछ मिस कर दिया मैंने। तो फिर वहाँ से जब पता चला कि अब NIMCET का भी डेट आने वाला है, तो धीरे-धीरे प्रिपरेशन फिर से स्टार्ट किया। तो फिर से किया, सर का मैजिकल कोर्स भी था, लेकिन अ, देख, देखा नहीं था सही से, अ, फिर भी वहाँ पे मैंने सेल्फ स्टार्ट किया। तो उसके बाद एक प्रॉब्लम ये आया कि मुझे कोई गाइड करने वाला था नहीं, तो मुझे प्रीवियस ईयर लगाना था। तो मैंने स्टार्ट किया 2007 से, जबकि मुझे उल्टा करना था, 2019 से जाना था पीछे, लेकिन मैंने नीचे से उठाया। तो वहाँ पे एक मुझे लगा कि मैं मिसगाइड हो गया था, क्योंकि उसके पहले जो सिलेबस था उस वो पूरा अ, मतलब क्या बोलते हैं, अभी के सिलेबस से पूरा डिफरेंट सिलेबस था पहले, तो मुझे पता नहीं था उसके बारे में। तो मैंने 2007, 8, 9, 10 सब लगाया, सब में क्वेश्चन बहुत डिफरेंट था, जो प्रिपरेशन किया उस हिसाब से नहीं था उसमें क्वेश्चन, तो मुझे और टाइम लग गया। और चूंकि NIMCET का डेट आ चुका था उस वक्त तक, फिर भी मैंने अपना 100% दिया, सोचा कि प्रीवियस ईयर लगा लूँ अच्छे से। तो लगाते लगाते 2015-16 तक गया, आ, बस उ-, उसके बाद डेट आ गया था पास में, तो उस, फिर उसके बाद पढ़ना छोड़ दिया, मतलब 1-2 दिन पहले। लेकिन 1-2 दिन पहले तक भी मैं प्रीवियस ईयर ही लगा रहा था, क्योंकि कोई गाइड करने वाला था नहीं कि क्या करना कैसे करना है। तो फिर जब एग्ज़ाम हुआ तो एग्ज़ाम के बाद पता चला कि सारा क्वेश्चन पेपर 2018 से मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीट थे और मैंने लगाया नहीं था। अगर लगा लेता तो उसी टाइम हो जाता सिलेक्शन।
तो फिर लगा कि कहीं ना कहीं कुछ रह गया, पढ़ा तो बहुत था लेकिन फिर भी गाइडेंस नहीं था। तो उसके बाद हम्म, फिर मैंने शरद सर को कॉल किया कि सर मुझे आना है क्लास क्लासरूम के लिए। तो शरद सर बोले आ जाओ। तो बस मैं आ गया तुरंत। उसके बाद यहाँ आने के बाद अ, मुझे बस गाइडेंस चाहिए था जो कि शरद सर से मिला मुझे, अ, क्योंकि पढ़ तो पहले भी चुका था और यहाँ आने के बाद और भी अ, बहुत सारे ट्रिक्स समझे, बहुत कुछ रूल समझा यहाँ पे, यहाँ कैसे पढ़ाई होता है, देख के भी थोड़ा लगता था कि हाँ यहाँ हो जाएगा। और पहले तो मैं बस सिलेक्शन के लिए पढ़ रहा था, लेकिन जब यहाँ आया तो मुझे रैंक चाहिए था। तो फिर एक ये सोच था कि रैंक लाना है और अच्छे से पढ़ना है। और तो फिर एक मोटिवेशन के लिए मैंने अपना लैपटॉप में सारा मतलब वॉलपेपर, लॉक स्क्रीन सब चेंज किया, मतलब जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता था। जैसे त्रिची, सूरतकल, ये सबको सामने रखता था, आ, वो सबको सामने देख देख के पढ़ा था। लेकिन एग्ज़ाम के दो दिन पहले सब हटा दिया था, क्योंकि उसके बाद ये था कि अब जो करना है बेस्ट करना है, जो मिलेगा अच्छा मिलेगा। तो जहाँ तक मोटिवेशन रखना था उसको वहीं तक रखा, उसके आगे नहीं बढ़ने दिया, क्योंकि अगर उस हिसाब से अगर एग्ज़ाम देने जाते कि मुझे त्रिची चाहिए तो आज जो मिला मुझे वो भी नहीं मिल पाता। तो और इस जर्नी में जैसे कि हॉस्टल में रहा मैं, तो हॉस्टल में क्या था कि मैं ज़्यादा नहीं पढ़ता था, लेकिन मेरे से डाउट बहुत लोग पूछते थे। जैसे मेरे रूममेट्स थे, अ, मैं पढ़ता कम था लेकिन डाउट ज़्यादा बताता था। तो यहाँ आके हम पढ़ाई नहीं किए, मतलब डाउट ज़्यादा सॉल्व किए और दोस्त लोग को पढ़ाया भी, और इसी में मेरा रिवीजन होता था, सब कुछ हो जाता था। मेरा डीपीटी भी ऐसे ही सॉल्व होता था, डीपीटी भी हम ज़्यादा सॉल्व नहीं किए, और जो किए सब सर जो बोलते थे वैसा ही किए बस सर।
देखिए, बिल्कुल सही बोला सौरभ ने। जैसे सौरभ ने पढ़ाई की थी, मैं भी मानता हूं कि NIMCET या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कई बार हमें सब आता है, पर वो एक अंडर गाइडेंस में नहीं होने की वजह से कई बार हम लैक कर जाते हैं।
Yes sir. Yes sir.
तो ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। तो मैं आप सभी बच्चों को बोलूंगा कि कोशिश करिए कि जब आप स्टडी करें तो प्रॉपर गाइडेंस के अंदर करें, क्योंकि सिलेबस आना अलग चीज होती है, पर इन टाइम में करना अलग बात होती है।
Yes sir.
दूसरा, ये जो आपने बोला ना डाउट बताना, ये सबसे अच्छा काम होता है, क्योंकि अगर हम अपने पढ़ाई करते हैं और साथ में अगर हम डाउट बता रहे हैं तो उस बच्चे का क्या होगा पता नहीं, पर अपना तो भला होना है, ये पक्की बात है, और उसका आपको बेनिफिट भी मिला।
Yes sir. हाँ।
चलिए, once again congratulation and all the best.
Yes sir.
अब आगे भी बढ़िए और ऐसे ही खुश रहिए और दूसरे बच्चों को भी समय रहते हुए मोटिवेट करिए।
Yes sir, thank you sir.
Thank you.
Thank you sir.